तो दोस्तो आप देख सकते हैं हमारी कुछी मिंटों में अंडे अच्छे से वाइल चुके हैं और हम आपको इसको दिखा भी देते हैं तो देखिए ये अंडे अच्छे से वाइल हो चुके हैं तो दोस्तों आज अंबोक्सिंग को रिउक करने वाले एक इस्ट्रीम का जो कि कुछी मिंटों में अंडों को उबाल देती है तो फटा-फट अंबोक्सिंग कर लेते हैं इस बोक्सिंग के हम जो कि हमने फिलिपकार शोडरी किया है हम आगे आपको बताएं किस तरह से अंडे उबालने हैं कितना समय लगेगा और इस मसीन को लेना है कि नहीं लेना सब कुछ आपको लुडिमा के दिखाने वाले हैं तो दोस्तों यह हमारी एग इस्ट्रीम सामने आ चुकी है तो आप देख सकते हैं वैसे तो यह लोकल ब्रांड है दोस्तों पर तीन सो रुपे में हम इसमें हम एक साथ लगबक साथ अंडे उबाल सकते हैं देख सकता है जिसमें साथ होल दे रखे हैं साथ होल से हम एक साथ साथ अंडे उबाल सकते हैं और इसकी नाप के लिए में गलास दे रखा है जिससे हम पानी इसमें डाल सकते हैं तो हमें इसकी नाप की जरुट नहीं विसमें इसको फुल भरना रहता है उसके बाद हम यह डखकन को लगा देंगे और कुछी मिन्टों हमार अंडे उबल के त्यार हो जाएंगे तो हम इसकी वाइरिंग देख लेते हैं यह हमारी वाइरिंग है जो यह काफी छोटी दे रखी है इनने हमें एज़ेस्ट करना पड आड़ियेगा तो हमने मैं इस प्लप को लगा दो पावर में इसको पावर दे दिया है वह यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिक्ड़र जलने लगा हूआ है यहां से ओन op कर सकते हैं तो अब यहाँ पर हम पानी भर देते हैं सबसे पहले तो हम इस डिस्पोजल में जो इसका साथ आया है प्लास्टिक के मगे से भर सकते हैं पर मेरे ही साथ दोस्तों इसमें नाप की कोई जरूबत नहीं है हम इसको सीधा सिर्फ कलकुल मिलाके फुल भरना है तो हमें काफी ठीक रहेगा क्योंकि इसके अंदर पानी उबलने के बाद पानी कम पड़ जाता इसलिए हम इसको फुल भर देना चाहिए दियान रहे है बसी इससे बाहर पानी ना जाए और बाहर भी चला जाएगा तो वेसे मसीन को कोई नुक्षान नहीं है दोस्तों तो हमने लगबग इसमें पानी फूल बर दिया है हमें कुछ कम लग रहा है तो हम इसमें और भी पानी डाल सकते हैं तो ये काफी लगबग फुल हो गया है, अब इसमें हम सात अंडे क शान्त रख सकते हैं, पर हम अबर पच्छ अंडे हैं, तो हम छे अंडे रख के आपको दिखाएंगे, तो ये हमारी चुनडे हम इसमें जैंपा लेते हैं श्टेप बाइश्टेप, तो वेसे दोस्तों हमें छे अंड़ों की जर्वत नहीं है सिर्फ हमें दो अंड़े उबालेंगे जर्वत है तो हम सिर्फ दो हें अंड़े उबालेंगे दोस्तों तो यह लगबक इस तरह से अंड़े हम जमा कर एक साथ वोईल कर सकते हैं तो हमें दो अंडे की जरुबत है, हम इसमें सब आगी अंडे निकाल लेते हैं तो अब दो अंडे हम उबाल के दिखाएंगे कितना असा में लगता है इसके अंदर तो यह हमने डखकन लगा दिया है और इस स्वीच ओन कर दिया है तो कुची मिन्टों में दोसरे समय भाब बने लएगे और भाब से हमारे अंडे कुची मिन्टों में पक कर तयार हो जाएंगे तो आप देख सकते हैं लगबग यहां पर भाब बन चुकी है और हमारे अंडे उबल कर तयार हो गए हैं लगबग 8-9 मिट हुए हैं और अच्छे रिजलिटे के लिए आप 10 मिट जरूर दे इस मसीन को आपके अंडे तयार मिलेंगे तो दोस्तो हम आपको दिखा देते हैं अंडे उबले हैं कि नहीं उबले हैं इनको फोड़ कर हम दिखाएंगे और दोस्तो इसमें काफी बचत है आपके बिजली की आपकी येस की क्योंकि गेस पे हम उबले हैंगे 10-15 मिट में उबलना पड़ेगा और 10 मिट में यहाँ पर बिजली विल्कुल जीरो के मातर खाती है तो आप देख सकते हैं लगबग अपन करके देखते हैं तो देखे आप लगबग वोईल हो चुका है अच्छे से ताकि उसका रिजल्ट आपको अच्छा है जल्दी खराब ना हो तो मिलते अगले उड़े में जबते के लिए जय हैं जय भारात दोस्तों अगर आप कोई की वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमादी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए